लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए नवश्कार एक्सलेंसीच बंगलादेश के राश्पती अब्दूल हमिज जी प्रजान मंत्री शेख हसेना जी कृषि मंत्री डॉक्टर मौहमत अब्दूल रजाग जी मेडम सेख रहाना जी अन्य गणमान्य अतिजिगान शोनार बंगलादेश है प्रियो बंदूरा आप सभी का यसने मेरे जीवन के अन्मोल पलो में से एक है मुझे खुशी है कि बंगलादेश की विकास यात्रा के इस अहर्म पड़ाव में आपने मुझे भी शामिल किया आज बंगलादेश का राष्ट्रिय दिवस है तो शाधिन्ता के पचासवी वर्षगाण भी है इसी साल ही भारत बंगलादेश मैत्री के पचास वर्ष पुरे हो रहे हैं जातिर पिता बॉंग बंदू शेक मुझमर रह्मान की जन्मस्थिकाई वर्ष दोनों देशों के सबंदों को और मजबूत कर रहा है एक्सलेंसीज राश्पती अब्दूल हामीज जी प्रदान मंत्री सेख हजिना जी और मंगलादेश के नागरी कोंखा मैं आभार प्रज़ड करता आपने अपने इस गवरव सालिक्षणों में इस उत्सों में भागिदार बनने के लिए भारत को सप्रेम निमंत्रन दिया मैं सभी भारतियों की तरफ से आप सभी को बंगलादेश के सभी नागरी कोंखो हार्दिक बढ़ाई देता हूँ मैं बॉंग बंगो शेक मुझुबर रह्मान जी को आदर पुर्वक सद्धान देता हूँ जिनोंने बंगलादेश और यहां के लोगों के उनके लिए अपना जीवन नियुचावर कर दिया हम भारुत वास्यों के लिए गवरों की बात है कि हमें शेक मुझुबर रह्मान जी को गांदी शांती सम्मान देने का आउसर मेरा मैं यहां अभी इस कारकम में भब प्रस्तुदी देने वाले सभी कलाकारों की भी सराना करता हूं बंदुगों मैं आज याद कर रहा हूं बंगलादेश के उन लाखों बेटे बेटियों को जिनोंने अपने देश अपनी भाशा अपनी संस्कृति के लिए अंगिनत अत्याचार सहे अपना कूं दिया अपनी जिन्दगी दाव पर लगा दी मैं आज याद कर रहा हूं मुक्ति जुद्धों के सुर्वीरों को मैं आज याद कर रहा हूं नमन करता हूं जो मुक्ति जुद्धों में बंगलादेश के भाई बहरों के साथ खड़े हुए जिन्दों ने मुक्ति जुद्ध में अपना लहू दिया अपना बंगलादेश के सपने को साकार करने ने बहुत बड़ी भूमिका निवाई फिल मार्सल, सैम मानेशा, जनरल अरोरा, जनरल जेकर, लांस नाइक अलवट एका, ग्रूप कैप्टन जन्दन सी, कैप्टन मोहन नारेड राव सामंत ऐसे अंगिलेश, जितने ही वीर हैं, जिनके नित्रुत्व और साहज की कथाएं, हमें प्रेवित करती हैं बंगा देश सरकार गारा, इन वीरों की इस बुरुति में, आर्शुक्रोंग में, वार मेमोरियल समर्पित किया गया है मैं इसके लिए आपका अभार रेक्त करता हूँ, मुझे खुशी है कि मुक्ति जुद्धों में सामील, कई भार के सैनी, आज विशेश का रुप से, इस कारकम में मेरे साथ उपस्तित भी हैं बंगला देश के मेरे भाई और बहनों, यहां की लौजवान पीरी को, मैं एक और बात कराना चाहूँगा, और मैं गर्मों के साथ याद दिलाना चाहूँगा। बंगला देश की आजादी के लिए संगर्ष में, उस संगर्ष में सामील होना, मेरे जीवन के भी पहले आंदोनों में से एक था। मेरी उम्रण 20-22 साल रही होगी, जब मैंने और मेरे कई साथ को ने बंगला देश के लोगों की आजादी के लिए सत्यागर्ष किया था। बंगला देश की आजादी के समर्थन में तब मैंने गिरता नहीं भी दी थी और जेल जाने का उसर भी आया था। यानि बंगला देश की आजादी के लिए जितनी तड़प इधर थी, उतनी ही तड़प उधर भी थी। यहां पाकिस्तकान की सेना ने जो जदन्य अप्राग अरत्याचार किये थी। वो तस्विरें विच्वित करती थी। कई दिन तक सोने नहीं देती थी। गोविल्दोहंदर जी ये कहा था। एक शागोर रखतेर बिदिमोये। बांगलार शादिनोंता आनले ध्यारा आमराथ तोमादेर फुल बोना। यानि जिनोंने अपने रत्त के सागर से बंगला देश को आजादी देलाई। हम उन्हें भूलेंगे नहीं। हम उन्हें भूलेंगे नहीं। बंदुगों एक निरंकुत सरकार अपने ही नागरिकों का जन संहार कर रही थी। उनकी भाशा, उनकी आवाज, उनकी पहचान को कुचल रही थी। आपरेशन सर्चलाईट की उस कुरूरता को दमन और अत्याचार के बारे में विश्व में उतनी चर्चा नहीं किया है जितनी उसकी चर्चा होनी चाहिए। बंदु बंदु इन सक्ते बीच यहां के लोगों और अंभार्तियों के लिए आशा की किरंथे बंदु सेख मुझबुर रमान। बंदु के होसले ने उनके नित्रुत्व ने यह तैय कर दिया था कि कोई भी ताकर कोई भी ताकर बंगलादेश को गुलाम नहीं रख सकती। आप बंदुन Dul arlaam किया था लाएं कि यह बारें संग्रण यहेवरें मुक्तितर शंग्राइब है सोटिनों फारं इस मार्स छंग्राम मुक्ति के लिए है इस बार शंग्राइब आजादी के लिए हैं उनके नित्रुत में यहां के सामान निमानवी पुरुष हो यस्त्री हो किसान नवजवान जिच्चर कामजा सब एक साथ आकर मुक्ति बाहिनी बन गई और इसलिए आत का यह उसर मुझी बोर्षे बॉंग बंदू के वीजन उनके अदर्शों उनके सांस को याद करने का भी दीन है यह समय चिरोवित्रोही चिरोवित्रोही को मुक्ति जुद्धों की भावना को फिर से याद करने का समय है बंदुगों बांगला देश के स्वाधिन्ता थंगराम को भारत के कौने कौने से हर पार्टी से समाज के हर वर्ग से समर्थन प्राप्त था तत्कालिन प्रधान मत्री श्रीमती इद्रा गांदी जी के प्रयास और उनकी महत्तुपुल भूमी का सर्वविजित है उसी दोर में 6 दिसेंबर 1971 को अटल भी हरी वाधपाई जी ने कहा था हम न केवल मुक्ति संग्राम में अपने जीवन की आहूती देने वालों के साथ लड़ रहे हैं लेकिन हम इतिहास को एक नई दिशा देने का भी प्रयात कर रहें आज बांगला देश में अपनी आजादी के लिए लड़ने वालों और भारतिये जवानों का रख साथ साथ बहरा है यह रखता ऐसे समंदों का निरमार करेगा जो किसी भी दमाव से तूटेंगे नहीं जो किसी भी कुट निती की का शिकार नहीं बढ़ेंगे हमारे पुर्वर राश्पति प्रणव मुखर जीजें प्रणवद्या ने कहा था बॉंग बंदू को उन्होंने एक टारलेस स्टेश्मेंट कहा था उन्होंने कहा था कि सेख मुझमिर रह्मान का जीवन धैरिया प्रतिवत्यता और आत्मसयम का प्रतीख है बंदूगों ये एक सुकत से योग है कि मंगला देश के आजादी के 50 वर्ष और भारत की आजादी के 75 वर्ष का पड़ाव एक साथ ही आया है हम दोनों ही देशों के लिए 21 सबी में अगले 25 वर्षों की आत्रा बहुत ही महतब पुण है हमारी विरासत भी साजी है हमारा विकात भी साजा है हमारे लक्ष भी साजे है हमारी चुनोतियां भी साजी है हमें याद रखना है कि व्यापार और उद्योग बहुत जहां अमारे लिए एक जैसी संभावनाए है तो आतंकबाद जैसे समान खत्रे भी है जो सोच और सक्तियां इस प्रकार की अमानविय गटनाओं को अंजाब देती है वो अब भी सक्रिय है हमें उनसे सावधान भी रहना चाहिए और उनसे मुकाबला करने के लिए संगठित भी रहना होगा हम दोनों ही देशों के पास लोग तंत्र की ताकत है आगे बढ़ने का सपस्त भीजन है भारत और मंगला देश एक साथ बिलकर आगे बढ़े इस पूरे छेत्र के विकास के लिए उतना ही जरूरी है और इसलिए आज भारत और मंगला देश दोनों ही देशों की सरकारे इस सम्वेदन सिर्था को समझ कर इस दिशा में सार्थक प्रयास कर रही हमने दिखा दिया है कि आपसी विश्वास और सयोग से हर एक समाधान हो सकता है हमारा लैंड बाउंडरी अगिर्मेंट भी इसी का गवाह है कोरोना के इस कालखंड में भी दोनों देशों के बीच बहतरीन तानमेल रहा है हमने सार्ख कोविट फंड की स्तापना में सयोग किया अपने हुमन रिसोर्स की चेनिंग में सयोग किया भारत को इस बात की बहुत खुशी है कि मेंड इंडिया वैक्षिन्स बंगला देश के हमारे बहनों और भाईयों के काम आ रही है मुझे आध है वो तस्वीरे जबी साल 26 जन्वरी को भारत के गणतंत्र दीवस पर बांगला देश आम फोर्सिस के कि ट्राइश सर्विस कंटिजन्स ने शोनों एक्टीर शोनों एक्टीर मुझी बोरेर थेके इस धून पर दिल्ली में परेड कि भारत और मंगला देश का भविश सद्भाव भरे आप विश्वा आपसी विश्वास भरे ऐसे ही अंगरित पलों का इंतिजार कर रहा है साथियों भारत बंगला देश के समंदों को मजबूत करने के लिए दोनों ही देशों के यूथ में बहतर कनेक्ट की भी उतना ही आवश्यक है भारत बंगला देश समंदों के पचास वर्ष के अवसर पर मैं बंगला देश के पचास एंट्रप्रिनर्स को भारत आमंत्रित करना चाहूंगा ये भारत आएं हमारे स्टांटरप और इरोवेशन एकोसिस्टिम्स से जुड़े वेंचर केपिटालिस से मुलाकात करे हम भी उनसे सिखेंगे उन्हें भी सिखने का अवसर मिलेगा मैं इसके साथ साथ बंगला देश के युवाओं के लिए सुबर्नो जेंती स्कॉलर्शिप की गोशना भी कर रहा हूँ साथियों बंग बंदु शेख भुजिबर रह्मान जी ने कहा था बंगला देश इतिहां से शाधीन राष्टों हिसे बेटिके ठाक बे बंगला के दाविये राखते पारे एमोन कोनों शक्तिनाई बंगला देश स्वाधिन होकर रहेगा किसी में इतनी शक्ति नहीं है कि बंगला देश को दबा करके रख सके बंग बंदू का ये उद्गोश बंगलादेश के अस्तित्व का विरोध करने वालों को चेतावनी भी थी और बंगलादेश के सामर्थ पर विश्वाद भी था मुझे खुशी है कि सेख हसिनाजी के नेत्रुत में बंगलादेश दुनिया में अपना दम खम दिखा रहा है जिन लोगों को बंगलादेश के मिरमान पर एतराथ था जिन लोगों को बंगलादेश के अस्तित पराशिका थी उन्हें बंगलादेश ने गवलत साबिट किया है साथ्यों हमारे साथ काजी नजरोल इसलाम और गुर्देव रवेनराथ ठाकूर की समान विरासत की प्रेना गुर्देव ने कहा था काल नाई आमा देर हाथे कारा कारी को रेताई शबे मिले देरी कारोन ही शहे को भूब यानि हमारे पास गवानिर के लिए समय नहीं है हमारे पास बढ़लाव के लिए आगे बढ़ना ही होगा अब हम और देर नहीं कर सकते हैं ये बार भारत और मंगला देश दोनों पर समान रुप से लागू होती है अपने करोड़ों लोगों के लिए उनके भविश्य के लिए गरीवी के खिलाप हमारे युद्ज के लिए आतन के खिलाप लड़ाई के लिए हमारे लक्ष एक है इसलिए हमारे प्रयाद भी इसी तरह एक जुट होने चाहिए मुझे विश्वास है भारत बंगला देश मिलकर तेज गती से प्रगति करें ये मैं एक बार फिर इस पामन परवपर बंगला देश के सभी नागरिकों को अनेक अनेक शुपकामना ये देता हूं और रिदय से आप सभी का बहुँत बहुत धन्यवास करता हूं भारोट बंगलादेश मोईतरी चिरोजी भी हो इनी सुपकामनाओं के साथ मैं अपनी बात को समाप्त करता हूँ जोए बंगला, जोए हिंद आंतुरिक धन्नबाद भारोटेरी मानुनियो प्रधान मुंतरी के तार मुल्लुबान बुक्त बिर्जन्नौ हाथिएस थैंस तो ओनरबल प्राम मिनिस्टर फिंदिया फोर यो इंस्पारी स्पीच पर ओल बंगलदेशी आर वेटिटी तो यूसरी पुपसेच शुथी एवर आजकेर अनुस्थाने सम्मानी तो दिथी भारोटेर मानुनियो प्रधान मुंतरी श्री नरुन्रमोदीके ज करो lot resembling क कैन गल वेट उनकेर वे लोक्स अस्वारा इंस कस श्राम मुंतरी तो ओनल में लूगए तो a इंस मानुनियो खर आर वेश्वां का ज अबनच कांस उनल